नमस्कार, आप देख रहे हैं astrosage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे सूर्यदेव के धनु राशि में गोचर की और जानेंगे क्या होगा इस गोचर का प्रभाव आपकी राशि पर। लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे यूट्यूब चैनल AstroSage टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो आइए जानते हैं सूर्यदेव का धनु राशि में गोचर। वेदों में सूर्यदेव को जगत की आत्मा कहा गया है। सूर्य का प्रकाश जीवन देता है और इसके बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। सूर्यों के नवग्रहों की साथ ही वैदिक ज्योतिष में भी सूर्य को नवग्रहों के राजा की उपाधि दी गई है। ये आत्मा, पिता और सरकारी सेवा का कारक माना गया है। सूर्य को सिंह राशि का स्वामित्व प्राप्त है। ये मेष राशि में उच्च और तुला राशि में नीच का माना जाता है। सूर्य 16 दिसंबर 2017 शनिवार को रात्रि में तीन बजकर पंद्रह मिनट पर धनु राशि में गोचर करेगा और 14 जनवरी 2018 रविवार दोपहर दो बजे तक इसी राशि में अवस्थित रहेगा। तो आइए जानते हैं सूर्य के इस गोचर का सभी राशियों पर होने वाला प्रभाव। ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। मेष राशि, सूर्य आपकी राशि से नवम भाव में गोचर करेंगे। इस अवधि में आप उच्च शिक्षा के संबंध में कोई योजना बना सकते हैं। आपकी लव लाइफ बेहद अच्छी रहेगी और यदि आप विवाहित हैं तो आपके बच्चे भी प्रसन्न रहेंगे। इस दौरान आप किसी यात्रा पर जाने की योजना बना सकते हैं। साथ ही परोपकारी कार्यों में भी व्यस्त रहने की संभावना है। सूर्य के शुभ प्रभाव से आपके पिता के मान सम्मान में वृद्धि होगी और आपको भी एक नई पहचान मिलेगी। भाग्य हर मामले में आपका साथ देगा और इसके परिणाम स्वरूप आपको सफलता मिलती रहेगी। इस अवधि में किए पूर्व में किए इस अवधि के दौरान पूर्व में किए गए अच्छे कार्यों का आपको फल मिलेगा जो आपके लिए लाभकारी रहेगा। उपाय के रूप में आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। वृषभ राशि, सूर्य आपकी राशि से आठवें भाव में प्रवेश करेंगे। इसके परिणाम स्वरूप अध्यात्म, ध्यान और प्राणायाम में आपकी रुचि बढ़ेगी। इस अवधि में आपको थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है क्योंकि किसी विवाद में फंसने की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल ना बरतें क्योंकि यह आपकी सेहत में गिरावट का कारण बन सकती है। इसके अलावा आपके माता-पिता का स्वास्थ्य कमज़ोर रह सकता है। आपके लिए विशेष सलाह है कि इस अवधि में वाहन सावधानी से चलाएं। पारिवारिक जीवन में होने वाले विवादों से मानसिक शांति भंग हो सकती है, इसलिए बेवजह के विवाद से बचें और ज़्यादा तनाव ना लें। साथ ही कोई भी ऐसा कार्य ना करें जो कानून के विरुद्ध हो, अन्यथा उसके लिए आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। उपाय के रूप में मंदिर में भगवान विष्णु को गुड़ अर्पित करें।
मिथुन राशि, सूर्य आपकी राशि से सप्तम भाव में संचरण करेंगे। इस अवधि में जीवन साथी या बिजनेस पार्टनर के साथ कुछ मतभेद हो सकते हैं। इन बातों से आपका तनाव बढ़ेगा, इसलिए बेवजह के विवादों से बचना ही श्रेयस्कर होगा। सूर्यदेव के प्रभाव से आपके व्यवहार में थोड़ी कड़वाहट बढ़ सकती है। इस दौरान आपके जीवन साथी को प्रसिद्धि प्राप्त होगी। इस अवधि में संभव है कि उनके स्वभाव में अहंकार आए। अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं बरतें। तंदुरुस्त रहने के लिए संयमित दिनचर्या अपनाएं। उपाय के तौर पर गौशाला में गेहूं की बालियां दान करें। कर्क राशि, सूर्यदेव आपकी राशि से छठे भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आप विरोधियों पर हावी रहेंगे। स्वास्थ्य संबंधित विकार से परेशानी संभव है, इसलिए सेहत पर अधिक ध्यान दें। आप घर के पुनर्निर्माण और सौंदर्यकरण के बारे में योजना बना सकते हैं। नौकरी पेशा जातकों को कार्यस्थल पर पहचान और प्रशंसा मिलेगी। सूझबूझ से समस्याओं को सुलझाने की आपकी इस योग्यता की वरिष्ठ अधिकारी तारीफ करेंगे। इस अवधि में कुछ धन हानि होने की भी संभावना है। ऐसा हो सकता है कि जिसे आप पैसे उधार दें वो बाद में आपको पैसे ना लौटाए, इसलिए लेन देन के मामले में सावधानी बरतें। घर परिवार में विवाद और बेवजह की यात्राएं आपका मूड खराब कर सकती हैं। उपाय के रूप में भगवान शिव की आराधना करें और उन्हें खस का इत्र अर्पित करें। सिंह राशि, सूर्यदेव आपकी राशि के स्वामी हैं और इस गोचर की इस अवधि में सूर्यदेव आपकी राशि से पंचम भाव में प्रवेश करेंगे। इसके परिणाम स्वरूप आपकी आमदनी अच्छी होगी, हालाँकि फिर भी आप आय को लेकर संतुष्ट नहीं रहेंगे। बच्चों के खान-पान और स्वच्छता पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि इस अवधि में उनकी सेहत कमज़ोर रह सकती है। धार्मिक कार्यों को लेकर रुचि रहेगी और इस संबंध में कुछ नया करने की इच्छा होगी। आपकी लव लाइफ में कुछ परेशानियां आ सकती हैं, इसलिए इस रिश्ते में प्यार और सद्भाव बनाए रखना आपकी पहली प्राथमिकता होगी। उपाय के रूप में हरिवंश पुराण का पाठ करें। कन्या राशि, सूर्य आपकी राशि से चतुर्थ भाव में प्रवेश करेंगे। ऐसे में आर्थिक लाभ होने की संभावना बन रही है। साथ ही आप लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा सकते हैं। सूर्य के इस गोचर के दौरान आपके जीवन साथी को उनकी प्रोफेशनल लाइफ में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। हर मामले में आपकी हावी रहने की प्रवृत्ति विवाद का कारण बन सकती है। इसकी वजह से आपके व्यक्तिगत जीवन में, विशेषकर आपके पारिवारिक जीवन में कुछ अशांति रह सकती है। हालाँकि प्रोफेशनल लाइफ में आपका यह स्वभाव आपके लिए लाभकारी साबित होगा, इसलिए पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में तालमेल के साथ ही व्यवहार करें। उपाय के रूप में रविवार के दिन तांबे की वस्तु का दान करना आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। तुला राशि, सूर्यदेव आपकी राशि से तीसरे भाव में प्रवेश करेंगे। इस अवधि में आपके भाग्य में वृद्धि होगी। आपको रिश्तेदारों, दोस्तों और भाई बहनों से लाभ प्राप्त हो सकता है। आप अपने लक्ष्यों को हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे और इसमें सफलता प्राप्त करेंगे। हालाँकि ध्यान रखें कि काम को लेकर ज़रूरत से ज़्यादा तनाव आपकी सेहत को प्रभावित कर सकता है। इस दौरान आपके साहस और इच्छा शक्ति में ज़बरदस्त बढ़ोतरी होगी। इस अवधि में आप किसी तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं। उपाय के रूप में श्वेतार्क का पौधा लगाएँ और प्रतिदिन उस पर जल चढ़ाएँ। वृश्चिक राशि, सूर्यदेव आपकी राशि से द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। इस अवधि में आप धन अर्जित करने में सफल रहेंगे। हालांकि इस दौरान कोई भी निवेश संबंधी कार्य करने से आपको बचना होगा। आपको नेत्र संबंधी परेशानी हो सकती है। अपने प्रियतम से आवश्यकता से अधिक उम्मीद रखना आपको निराशा दे सकता है, इसलिए लव लाइफ में थोड़ा संतुलन बनाकर चलें। इस अवधि में परिवार में होने वाले विवादों से आपकी मानसिक शांति भंग हो सकती है। वहीं कार्यस्थल पर आपको संतोषजनक परिणाम प्राप्त होंगे। उपाय के रूप में बेलमूल को धारण करना आपके लिए उत्तम रहेगा। धनु राशि, सूर्यदेव आपकी राशि में ही गोचर करेंगे, इस कारण आपके प्रथम भाव में स्थित रहेंगे। इस गोचर के प्रभाव से आपको सरकारी मामलों में लाभ प्राप्त हो सकता है। इस दौरान आपको अप्रत्याशित लाभ होने की भी संभावना नजर आ रही है। राजशाही जीवन होने से आपके अंदर अहम की प्रवृत्ति हावी होगी, जो कि आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है। विशेष तौर पर इससे आपका वैवाहिक जीवन प्रभावित हो सकता है। अतः स्वयं पर अहंकार को हावी नहीं होने दें और सभी से समता का व्यवहार करें। इस दौरान आपकी सेहत में भी उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, इसलिए स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। उपाय के रूप में सूर्यदेव को जल चढ़ाएं और उन्हें लाल पुष्प अर्पित करें। मकर राशि, सूर्य आपकी राशि से बारहवें स्थान में गोचर करेंगे। इस दौरान खर्चों में बढ़ोतरी और अप्रत्याशित नुकसान होने से धनहानि हो सकती है। मन में कामुक विचार हावी रहने से आप किसी गलत संगत में पड़ सकते हैं, इसलिए संयम बरतें। यह समय आपकी लव लाइफ के लिए भी उतना अच्छा नहीं है। वहीं इस अवधि में आपको अनचाही यात्राओं पर जाना पड़ सकता है, इस वजह से आप थोड़ा परेशानी का अनुभव कर सकते हैं। उपाय के रूप में रविवार को गेहूं की बालियां दान करना आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। कुंभ राशि, सूर्यदेव आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में संचरण करेंगे। इसके फलस्वरूप आप उस लक्ष्य को हासिल करने में सफल रहेंगे जिसकी आपको काफ़ी लंबे समय से प्रतीक्षा थी। सरकारी मामलों में उच्च अधिकारियों से समर्थन मिलेगा। आर्थिक लाभ मिलने और कार्यों के समय पर पूरा होने से प्रसन्नता होगी। इस अवधि में किसी के साथ नया रिश्ता बन सकता है, हालांकि यह रिश्ता ज़्यादा वक्त तक टिक नहीं पाएगा। आपको और आपके जीवन साथी को सफलता और सम्मान मिलने की प्रबल संभावना है। उपाय के रूप में रविवार के दिन किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को दवाई बांटना आपके लिए हितकर रहेगा। मीन राशि, सूर्य आपकी राशि से दशम भाव में प्रवेश करेंगे। यदि आप नई नौकरी की तलाश में हैं तो इस अवधि में आपकी तलाश खत्म हो जाएगी। साथ ही मौजूदा कार्यस्थल पर आपकी पदोन्नति होने की भी संभावना है। पर्सनल लाइफ में खट्टे मीठे अनुभवों का सामना करना पड़ेगा। इस दौरान जीवन साथी के साथ कुछ तनातनी हो सकती है। आपकी दुर्भावनापूर्ण प्रवृत्ति रिश्तों में कलह का कारण भी बन सकती है। वहीं इस अवधि में कड़ी मेहनत और सही फैसलों से आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। उपाय के रूप में रविवार के दिन लाल वस्त्रों का दान करना आपके लिए बेहतर होगा। तो ये था सूर्यदेव का धनु राशि में गोचर, जो होगा 16 दिसंबर 2017 को। हम आशा करते हैं कि सूर्यदेव का यह गोचर आपके जीवन में नित्य ही सफलता का सूर्य उदय करे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।